गुड इवनिंग, कैसे हैं आप लोग? जल्दी से मुझे एक बार बता दीजिए कि मेरी आवाज़ आप सभी तक क्लैरिटी के साथ पहुंच रही है ना? किसी को कोई दिक्कत होगा तो प्लीज़ एक बार मुझे मैसेज के थ्रू बता दीजिएगा, है ना, कमेंट सेक्शन में। ओके, चलिए, आज की जो कक्षा है ये कक्षा प्राचीन भारत के लिहाज से अपने आ, कह सकते हैं कि सबसे अंतिम दौर में है। और <clears throat> इस कक्षा में, आज की कक्षा में हम जो टॉपिक लेने वाले हैं, जिस टॉपिक पर हम लोग बातचीत करने वाले हैं, वह दक्षिण भारत से संबंधित इम्पॉर्टेंट एक कॉन्टेक्स्ट है, इम्पॉर्टेंट एक संदर्भ है। उसी संदर्भ को हम लोग विश्लेषित करने की कोशिश करेंगे। सामने आप टॉपिक जो है वो देख रहे होंगे, क्या लिखा हुआ है, पल्लव चालुक्य संघर्ष। हम लोग आज की कक्षा में न केवल पल्लव चालुक्य संघर्ष के बारे में जानेंगे, बल्कि ये भी जानने की कोशिश करेंगे कि आखिर दक्षिण भारत में जो अलग-अलग स्तरों पर, अलग-अलग क्षेत्रों में विभिन्न राजवंशों का उदय हुआ, उस दौरान जबकि भारत में, उत्तरी भारत में विशेष कर करके एक राजनैतिक एकीकरण का जो दौर लंबे समय से चला आ रहा था, उस दौर की समाप्ति पूर्ण रूपेण हो जाती है। हमने बीती कक्षा में हर्ष का के काल के बारे में पढ़ा था और हर्षवर्धन के बाद की जो स्थितियां हैं उस पर हम लोग अब और व्यापक तरीके से गौर करेंगे कि किस हिसाब से दक्षिण भारत में भी जो अलग-अलग क्षेत्रों में चालुक्य का उदय होता है, राष्ट्रकूट बाद में आते हैं, <clears throat> Pallav आते हैं, है ना, वाकाटक आते हैं। तो इस हिसाब से इस समय की जो राजनैतिक परिस्थितियां थी या फिर जो अन्य महत्वपूर्ण पहलू रहे, जैसे कि कला और साहित्य के क्षेत्र में क्या कुछ नया देखने को मिलता है, इन सभी पर आज की चर्चा में हम लोग ब्रीफ में बातचीत करेंगे। क्लियर? एक बच्चे ने पूछा है कि मध्यकालीन भारत की क्लास जो साढ़े पाँच से साढ़े छः होती थी, आज क्लास क्यों नहीं हुआ? देखो, अभी मध्यकालीन भारत की जो कक्षाएं हैं वो फ्राइडे और सैटरडे को नहीं होंगी, क्योंकि फ्राइडे और सैटरडे को अभी प्राचीन भारत की कक्षाएं चल रही हैं। जैसे ही प्राचीन भारत की कक्षा समाप्त हो जाएगी, then फिर जो मध्यकालीन भारत की कक्षाएं मनोज सर ले रहे हैं वो फिर आपका कंटिन्यू हो जाएगा। क्लियर? तो आज की कक्षा में हम लोग इन्हीं विषय <clears throat> विशेष पहलुओं पर बातचीत तो करेंगे ही, और दो महत्वपूर्ण सूचनाएं भी मैं आपको दे दूं। सात जून से एक कोर्स की शुरुआत हो रही है study I Q I S Hindi foundation batch के स्तर पर। दिलीप लाइव कोड का इस्तेमाल करते हुए आप अठारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में इस बैच में एडमिशन ले सकते हैं। हर दिन शाम में छः बजे से इस कक्षा की शुरुआत होगी और इसमें कंप्लीट प्रारंभिक और मुख्य परीक्षा से संबंधित जो पाठ्यक्रम है जीएस का, वो इसके माध्यम से आप पढ़ सकेंगे। क्लियर? तो ये एक महत्वपूर्ण जानकारी होगी। दूसरी महत्वपूर्ण जानकारी NCERT बैच को लेकर करके है। पहले बैच की शुरुआत हो चुकी है बाईस मई से और यदि आपने अभी तक इस बैच में एडमिशन नहीं लिया है तो अभी भी आपके पास में मौका है, एडमिशन ले सकते हैं। ये जो बैच है किसी भी परीक्षा की तैयारी करने वाले विद्यार्थियों के लिए, अभ्यर्थियों के लिए इंपॉर्टेंट है। और इस कंटेक्स्ट में मैं आपको ये भी बता दूं कि दिलीप लाइव कोड का इस्तेमाल करते हुए आप मात्र चौदह सौ निन्यानवे रुपये में इस बैच में आसानी से एडमिशन ले सकते हैं। लगभग सौ दिनों की ये कक्षाएं हैं। हर दिन दोपहर में तीन बजे से ये कक्षाएं लगभग दो से ढाई घंटे तक चल रही हैं। क्लियर? ये दो महत्वपूर्ण सूचनाएं होगी। अब हम लोग आज के सेशन में आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि आखिर दक्षिण भारत में जो अलग-अलग कालखंडों में या फिर अलग-अलग क्षेत्रों में जो महत्वपूर्ण राजवंश उदय होते हैं वो किस तरीके से काम करते हैं, किस तरीके से एक दूसरे के विरुद्ध भी वे कुछ न कुछ गतिविधि करते हुए दिखते हैं। यहाँ पर देखो, एक बात तो ये जान लो कि जब हम लोग उत्तर भारत में देख रहे थे, मौर्य का उदय होता है, मौर्यों का पतन होता है, गुप्तों का उदय होता है, गुप्तों का पतन होता है, है ना। और इसके अलावा हमने हर्षवर्धन के काल को देखा जो कि थानेश्वर से शासन करता है, फिर कन्नौज चला आता है, है ना। ये सारी चर्चाएं हमने की हैं। तो इसके अलावा हमने दक्षिण भारत में संगम वंश संग, सॉरी संगम काल के बारे में भी हमने पढ़ा है। और इस संगम काल में जो गतिविधियां रही, संगम काल में जो चोल, चेर, पांड्य से संबंधित गतिविधियां रही और जो अलग-अलग स्तरों पर व्यापारिक वाणिज्यिक गतिविधियां रहीं, किस तरीके से संगम काल में कुछ महत्वपूर्ण रचनाएं रची गई, इन सभी के बारे में हमने पढ़ाई की है, है ना। इसके अलावा दक्कन में जो सातवाहनों का शासन रहा था उसके बारे में भी हम लोगों ने अध्ययन किया है। छिटपुट स्तरों पर बीच-बीच में दक्षिण भारत के कुछ महत्वपूर्ण राजवंशों की चर्चा भी हमने की है। जैसे कि मैंने आपको बताया था कि जब हर्षवर्धन के शासनकाल में ह्वेनसांग भारत आता है तो फिर वह कांची भी जाता है, है ना, और उस समय पल्लवों का शासन चल रहा था। क्लियर? इस तरीके से भी हमने आपको कुछ संकेत किया था।
ठीक है, मैंने सातवाहनों के बारे में भी चर्चा की थी, मैंने वाकाटक वंश के बारे में भी हल्की सी चर्चा की थी। ठीक है, अब हो सकता है कि आप शायद भूल रहे हों, लेकिन जब फिर से यहाँ पर हम लोग बातचीत करेंगे तो फिर फिर से आपको हो सकता है कि रिकॉल हो जाए कि अच्छा यहाँ पर मैंने कुछ बताया था। क्लियर? चलिए, भूगोल की कक्षाएं इसलिए नहीं हो रही हैं दोस्त कि मुकुल भारद्वाज सर की तबीयत ठीक नहीं है, इस कारण से वो अभी कोई भी कक्षा लेने में समर्थ नहीं है, सक्षम नहीं है। जैसे ही उनका स्वास्थ्य ठीक हो जाएगा तो फिर से उनकी कक्षाएं शुरू हो जाएंगी, है ना। जहाँ तक बात है राजनीतिक शास्त्र की यानी कि पॉलिटी की, तो अमृत सर भी अभी थोड़े से व्यस्त हैं कुछ पारिवारिक की स्थितियों के कारण, इस लिहाज से वो भी अभी कक्षाएं नहीं ले पा रहे हैं। उनकी कक्षाएं भी कुछ समय में फिर से शुरू हो जाएंगी, है ना। जाहिर सी बात है हम सभी मनुष्य हैं, है ना, और मनुष्य हैं तो फिर मनुष्य के नाते कुछ गतिविधियां होते रहती हैं हम सभी के जीवन में, उतार चढ़ाव होता रहता है, कभी स्वास्थ्य खराब हो जाता है, कभी कुछ स्थिति आ जाती है। तो ये भी तो है ना, ऐसा तो है नहीं कि आदमी मर रहा हो और क्लास आ, कैसे ले सकता है, है कि नहीं। तो कहने का मतलब ये कि जब सब कुछ स्थितियां अनुकूल रहती हैं तब तो फिर कोई दिक्कत ही नहीं है, तब तो फिर क्लासेस होती ही होती हैं। ओके, चलिए, तो थोड़ा सा यहाँ पर धैर्य बनाए रखने की आवश्यकता है। तो यहाँ हम लोग देख रहे हैं कि विंध्य से दक्षिण के प्रदेश में द्वितीय ऐतिहासिक चरण का दौर देखा जाता है। कब की बात चल रही है? 300 से लेकर करके साढ़े सात सौ ईस्वी के आसपास का ये दौर चल रहा है, है ना। यहां पर मैंने एक बात लिखी है कि द्वितीय ऐतिहासिक चरण, द्वितीय ऐतिहासिक चरण का मतलब क्या हुआ, यानी कि कोई ऐसा चरण आया होगा जो कि प्रथम ऐतिहासिक चरण रहा होगा, है कि नहीं, तभी तो द्वितीय ऐतिहासिक चरण की बात हो रही है। तो देखो यहां पर प्रथम ऐतिहासिक चरण का मतलब क्या हुआ। प्रथम ऐतिहासिक चरण का मतलब यह हुआ कि लगभग 200 ईसा पूर्व से लेकर करके, है ना, 200 ईसा पूर्व से लेकर के लगभग 300 ईस्वी तक का जो कालखंड है, यह प्रथम ऐतिहासिक चरण के तौर पर जाना जा सकता है। और इसके अंतर्गत सातवाहन का शासनकाल माना जा सकता है, है ना। इसी दौरान शिल्प के क्षेत्र में विकास की स्थिति देखी जाती है, व्यापार और वाणिज्य के क्षेत्र में विकास की स्थिति देखी जाती है, है ना। इसके अलावा मुद्रा के क्षेत्र में यानी कि मौद्रिक अर्थव्यवस्था के स्तर पर भी विकास की स्थिति देखी जाती है, है कि नहीं? तो ये सभी स्थितियां 200 ईसा पूर्व से लेकर करके 300 ईस्वी तक के आसपास के दौरान में देखी जाती हैं, जो एक तरीके से अर्थव्यवस्था जगत में एक व्यापक विस्तार को दर्शाता है। लेकिन धीरे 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 स्थितियां परिवर्तित होती हैं। हम लोगों ने मौर्योत्तर काल में भी पढ़ा था कि कैसे मौर्योत्तर काल में व्यापार वाणिज्य में थोड़ा विकास होता है, लेकिन जब हम गुप्तोत्तर काल में आते हैं, यानी कि गुप्त काल के अंत अंत तक आते आते यह जो विकास है यह अब थमने लगता है। इसमें एक गिरावट की स्थिति निरंतर देखी जाने लगती है और इसी गिरावट की स्थिति को यहाँ पर हम लोग दर्शाने की कोशिश कर रहे हैं। कहाँ? तो दक्षिण भारत वाले इलाके में, है ना। हमने ये चर्चा भी की थी कि दक्षिण भारत में कई सारे समुद्री बंदरगाह थे जहां से व्यापार वाणिज्य को बढ़ावा दिया जाता था। अब देखो हो रहा हो ये रहा है कि इन सभी परिस्थितियों में एक गिरावट की स्थिति नजर आ रही है, है ना। और इस कारण से अब एक नए रूप में यह जो क्षेत्र है यह क्षेत्र दिखेगा और धीरे धीरे सातवीं सदी के आरंभ से नए राज्यों का उदय यहाँ पर हमें दिखेगा। कौन कौन से ऐसे राज्य उदय हो, होंगे, किन किन राज्यों के बारे में अभी हम लोग पढ़ेंगे ये तो देखेंगे ही। महत्वपूर्ण स्रोत की यदि हम बात करें, जाहिर सी बात है कि जब भी हम इस संदर्भ में चर्चा करने वाले हैं तो महत्वपूर्ण स्रोत कुछ ना कुछ तो होगा ही ना। बिना किसी स्रोत के हम कैसे जानकारी ले पाएंगे कि अच्छा इस दौरान में क्या हो रहा होगा, कैसे हो रहा होगा। तो जब हम महत्वपूर्ण स्रोतों की बात करें तो यहाँ पर तीन स्तरों पर इन स्रोतों को विभाजित करके देखा जा सकता है। जैसे कि यहाँ पर फिर से मैं आपको बता दूं, दर्शा दूं ताकि आपको समझने में दिक्कत ना हो, है ना। जो भी लोग अभी नहीं जुड़े हैं उनको बोल दीजिए कि सेशन चल रहा है, यदि नहीं जुड़ेंगे तो फिर दिक्कत हो सकती है बाद में समझने में, यदि कुछ पूछना हो तो, है ना। महत्वपूर्ण स्रोत की यदि हम बात करें तो अभिलेखीय स्रोत, है ना, अभिलेखीय स्रोत के स्तर पर ऐहोल अभिलेख बहुत चर्चित अभिलेख माना जाता है। ऐहोल अभिलेख ऐहोल अभिलेख की चर्चा मैंने पहले भी की है, है ना। ऐहोल अभिलेख के बारे में हमने उस दौरान भी बताया था जब हर्षवर्धन के साथ में चालुक्य शासक पुलकेशिन द्वितीय के युद्ध की चर्चा में लास्ट एपिसोड में, लास्ट कक्षा में मैंने की थी, है ना। ऐहोल अभिलेख के जो रचयिता हैं या इस इसकी जो महत्वपूर्ण रचनाकार हैं वो कौन है? रवि कीर्ति। और रवि कीर्ति जो है एक जैन विद्वान है, है ना। और उसने संस्कृत में ऐहोल अभिलेख में बातें लिखी हैं और उसी में हर्षवर्धन और चालुक्य शासक पुलकेशिन द्वितीय के बीच में युद्ध की चर्चा भी मिलती है। तो ये जो ऐहोल अभिलेख है एक बहुत महत्वपूर्ण स्रोत माना जाता है। क्लियर? इसके अलावा जो अन्य महत्वपूर्ण स्रोत हैं मैं आपको उनके बारे में बताऊं तो <clears throat> साहित्यिक स्रोत है ना, साहित्यिक स्रोत में भी मत विलास प्रहसन एक रचना है, मत विलास प्रहसन, जो जो किसकी रचना है? ये महेंद्र वर्मन प्रथम, जो कि एक Pallav शासक है, महेंद्र वर्मन प्रथम की रचना है मत विलास प्रहसन। इसके माध्यम से भी हमें कुछ जानकारियां मिलती हैं, ठीक है। इसके अलावा तेवरम, है ना, तेवरम एक रचना है। तेवरम के माध्यम से भी हमें इस समय के जो राजनैतिक घटनाक्रम रहे हैं उनके बारे में हमें जानकारी मिलती है। और ये जो तेवरम है ये आ, कह सकते हैं कि भगवान शिव की स्तुति का संग्रह इसे माना जाता है, है ना। और इसमें तिरुत्तक संबंदर नाम के नयनार, अप्पार नाम के एक नयनार संत, नयनार कहने का मतलब कि वैसे लोग जो कि भगवान शिव की स्तुति करते थे, है ना। एक अलवार होते हैं और एक नयनार होते हैं। तो इन्हीं नयनारों में से तिरुत्तक संबंदर, अप्पार और सुंदरर, सुंदरर, ये तीन लोगों ने तेवरम की रचना की थी, जिन्होंने उस समय की स्थिति के बारे में बताया है, दर्शाया है इस रचना के माध्यम से। क्लियर? इसके अलावा कुछ जो वर्णन है हमें विदेशी स्रोत के माध्यम से भी देखने को मिलता है। विदेशी स्रोत, विदेशी स्रोत में भी कुछ साहित्यिक है, जैसे कि मैंने बताया ह्वेनसांग के बारे में, है। ह्वेनसांग भी कांची में आया था और इस समय की स्थिति के बारे में जानकारी देता है। ओके, इसके अलावा कुछ अरब यात्री जैसे कि अल मसूदी, सुलेमान, ये सभी जो हैं ये अलग-अलग कालखंड में इस समय की स्थिति के बारे में जानकारी देते हैं। क्लियर? ये कुछ ऐसे महत्वपूर्ण स्रोत हैं जिसके माध्यम से हमें दक्षिण भारत में इस समय जो स्थितियां चल रही थी, अलग-अलग राजवंशों का जो उदय हो रहा था, उनके बारे में हमें ये जानकारी देते हैं। क्लियर? <clears throat> चलिए, तो यहां तक हमने हमने क्या देखा? यहां तक हमने देखा कि पहले जो दक्षिण भारत में स्थिति थी, जो हम प्रथम ऐतिहासिक चरण की बात कर रहे थे, वह अब समाप्त हो रहा है और द्वितीय ऐतिहासिक चरण यहाँ पर देखा जा रहा है। इस समय जो है व्यापार वाणिज्य के स्तर पर एक गिरावट की स्थिति देखी जा रही है। अब धीरे धीरे नए राज्यों का उदय हो रहा है और साथ ही हम कुछ स्रोतों के बारे में भी बातचीत कर रहे हैं जो कि साहित्यिक स्तर पर, विदेशी स्रोत के स्तर पर या फिर अभिलेखीय स्रोत के तौर पर उन्हें समझा जा सकता है। क्लियर? इसके अलावा साहित्यिक स्रोत की यदि हम बात करें तो दीपवंश और महावंश नाम के जो बौद्ध ग्रंथ हैं, जो पाली भाषा में उनकी रचना भी की गई थी, उनसे भी हमें कुछ जानकारियां मिलती हैं, है ना। पेरिय पुराणम, कई सारी ऐसी रचनाएं हैं कि वहां आप चाहें तो लिख लीजिए। पेरिय पुराणम, शकीरर नाम के एक रचनाकार हैं, उन्होंने पेरिय पुराणम की रचना की थी। इसके माध्यम से भी हमें इस समय के बारे में कुछ जानकारियां मिलती हैं, है ना। तो ये सब जो स्रोत हैं ये दर्शाते हैं कि दक्षिण भारत में जो महत्वपूर्ण राजवंश हुए वो किस तरीके से शासन कर रहे थे। क्लियर? चलिए, अब हम लोग थोड़ा सा यहाँ पर एक मैप में आपको बताने बताते हुए और आगे बढ़ता हूं। जैसे अब हम बात कर रहे हैं कुछ महत्वपूर्ण वंशों की, जैसे कि वाकाटक। वाकाटक की चर्चा मैंने पहले भी की है, है ना। जब हम लोग गुप्त साम्राज्य के बारे में पढ़ाई कर रहे थे तो मैंने आपको बताया था कि चंद्रगुप्त द्वितीय जो है उसने अपनी बेटी का विवाह वाकाटक शासक से किया था। ध्यान है या नहीं है, है ना।
उस व्यक्ति का नाम क्या था जिससे इसका विवाह हुआ था? बहुत ही लिजलिजा सा ये सवाल है, है ना, फालतू सा सवाल है, लेकिन फिर भी मैं चाहता हूं कि आप को यदि ध्यान में हो तो उस व्यक्ति का नाम बताइए। प्रभावती गुप्ता का विवाह किया था और इस वैवाहिक संबंध के माध्यम से चंद्रगुप्त द्वितीय ने कोशिश की थी कि गुजरात वाले इलाके में जो शक क्षत्रप शासन कर रहे थे और जो उनका प्रभाव बढ़ रहा था उस पर जीत हासिल की जाए, और ऐसा उसने किया भी था, है ना। तो ये जो वाकाटक हैं, इसमें वाकाटक वंश विंध्य शक्ति जो है, देखो मुझे छींक आ रही थी, एनीवेज, तो विंध्य शक्ति जो है वो वाकाटक वंश के संस्थापक माने जाते हैं और ये जो है ब्राह्मण है, है ना, ब्राह्मण, ओके। तो इसी में एक चंद्रगुप्त द्वितीय से संबंधित मैंने चर्चा भी की थी। चंद्रगुप्त द्वितीय की बेटी प्रभावती गुप्ता का विवाह, है ना। साथ ही इसी में एक प्रवर सेन द्वितीय का नाम आता है <clears throat> जो कि एक बहुत ही महत्वपूर्ण शासक है। अरे विंध्य शक्ति, विंध्य शक्ति तो वाकाटक वंश के संस्थापक ही हैं, बात समझ आ रही है ना, वाकाटक वंश के संस्थापक ही हैं। ये उत्तरी महाराष्ट्र, ये महाराष्ट्र में उत्तरी महाराष्ट्र और जो विदर्भ या फिर बरार वाला क्षेत्र है वहां पर इनका प्रादुर्भाव देखा जाता है, वाकाटक, है ना। प्रवर सेन ने सेतुबंध नाम से एक रचना भी लिखी थी, सेतुबंध रचना, है ना। ये दो तीन शासक हैं जो कि वाकाटक वंश से जुड़े हुए हैं। कई बार इस तरीके से सवाल पूछ लिया जाता है, तो यहां पर ध्यान रखिएगा। इसके अलावा चालुक्य, है ना, चालुक्य ये जो है ये कृष्णा कृष्णा तुंगभद्रा वाले रीजन में, ये यहां पर इस वाले क्षेत्र में इनका प्रभाव दिखता है, ठीक है। चालुक्य ये अपने आप को ब्रह्म या फिर कहें मनु या चंद्र के वंशज मानते हैं, चंद्र का वंशज, है ना।
ऐसा इसलिए करते हैं ताकि ये अपने आप को स्थापित कर सकें। मैंने पहले भी बताया था कि जो राजे महाराजे थे वे बहुत भारी भरकम उपाधि धारण करते थे, या फिर ये ये भी चाहते थे कि भाई हम किसी प्राचीन महत्वपूर्ण वंश के साथ अपने आप को जोड़ लेंगे तो फिर जो जनता है ये हमें सम्मान देगी, हमें स्वीकार करेगी और देन फिर हम सही तरीके से शासन स्थापित कर सकते हैं। जब मध्यकालीन भारत की बात करें, इससे थोड़ी सी तुलना यदि मैं करूं तो बलबन नाम का एक सल्तनत में, दिल्ली सल्तनत में एक व्यक्ति हुआ था बलबन, है ना, मामलुक वंश के अंतर्गत। और वह जब बलबन था उसने अपनी अपना स्वामित्व प्रमाणित करने के लिए, अपना अधिकार दर्शाने के लिए अपने आप को ईरान के एक प्राचीन वंश अफरासियाब वंश से तुलना की थी। तो ये तो मध्यकालीन भारत की खैर बात है, लेकिन अभी प्राचीन भारत की ही यदि हम बात करें तो इस समय भी कुछ ऐसी ही स्थितियां देखी जाती हैं। और ये जो चालुक्य हैं ये सामान्य तौर पर कन्नड़ भाषा बोलने वाले और जनजातीय प्रवृत्ति के लोग हैं, है ना। लेकिन इनको ब्राह्मणों ने, जो इस समय के ब्राह्मण समुदाय थे, उन्हें, उन लोगों ने इन्हें सपोर्ट दिया, प्रश्रय दिया, समर्थन दिया और इस समर्थन के आधार पर ये जो चालुक्य हैं अब क्षत्रिय की श्रेणी में कहलाने लगे, आने लगे और इन्होंने धीरे-धीरे अपना विस्तार किया। इस चालुक्य वंश का जो संस्थापक माना जाता है वो पुलकेशिन प्रथम को माना जाता है, है ना। पुलकेशिन प्रथम के अलावा और भी कीर्तिवर्मन नाम के एक राजा हुए, इसके अलावा मंगलेश नाम के एक राजा हुए और उसके बाद पुलकेशिन द्वितीय नाम का एक महत्वपूर्ण राजा होता है इसी चालुक्य वंश में, है ना। इसी चालुक्य वंश में विक्रमादित्य द्वितीय नाम का भी एक राजा होता है। ये सभी राजा अपने अपने स्तर पर महत्वपूर्ण माने जाते हैं। क्लियर? चलिए, इक्ष्वाकु, है ना, इक्ष्वाकु जो हैं वो सातवाहन के बाद आते हैं, ठीक है। प्राचीन भारत की कितनी कक्षाएं बाकी? प्राचीन भारत की अभी लगभग चार कक्षाएं बाकी हैं, चार, है ना। यदि हम प्राचीन भारत के इतिहास को देखें, जो आ, ये इतिहास है ना आपका आर एस शर्मा वाला, तो आर एस शर्मा के इतिहास में जो अध्यायवार विभाजन है वो लगभग उनतीस अध्याय तक विभाजन है। हम लोग अभी छब्बीसवें अध्याय में हैं, है ना, पच्चीसवें या छब्बीसवें अध्याय में है, तो लगभग चार कक्षाएं अभी प्राचीन भारत की बाकी हैं। क्लियर?
चलिए, तो जो इक्ष्वाकु हैं ये सातवाहन के बाद आते हैं और ये भी आपने नाम सुना होगा इक्ष्वाकु कुल के कौन है, तो राजा राम और अयोध्या के जो पूरा का पूरा एक वंश चलता है इक्ष्वाकु कुल, तो उसी से ये अपने आप की तुलना करते हैं, ठीक है। तो कुछ समय तक ये जो इक्ष्वाकु हैं ये भी इस समय में शासन करते हैं। इसके अलावा Pallav है ना, Pallav भी इस दौरान में शासन करते हैं, है ना, Pallav. और इन Pallav का मतलब सामान्य तौर पर माना जाता है लता, ठीक है। और तमिल में इसका अर्थ होता है डाकू, तमिल में इसका अर्थ होता है डाकू, क्लियर। तो यहां पर ये जो Pallav हैं ये भी अपने आप को बहुत अधिक महत्व देना शुरू कर देते हैं और ये भी जो है आ, इस वाले क्षेत्र में यहां पर, ठीक है, उत्तरी तमिलनाडु और दक्षिणी आंध्र प्रदेश वाले रीजन में ये Pallav शासन करना शुरू कर देते हैं, है ना। Pallav, जो Pallav वंश का संस्थापक है वह कौन है, तो वह है सिंह विष्णु, है ना। सिंह विष्णु नाम का जो राजा है, जो व्यक्ति है, वह Pallav वंश की स्थापना करता है, क्लियर। अच्छा, अब यहां पर अब देखो इस मैप से आप समझ पा रहे होंगे कि चालुक्य यहां पर हैं और यहां पर ये Pallav हैं, ठीक है। इन दोनों के बीच में अब एक टसल, एक युद्ध की स्थिति सामने आ रही है कि कौन इस पार्टिकुलर रीजन में अपना दबदबा स्थापित करे, किसका अधिक पलड़ा भारी रहे। क्यों ऐसा कर रहे थे? क्योंकि यह जो क्षेत्र था कृष्णा तुंगभद्रा दोआब का क्षेत्र, ये अपने आप में अर्थव्यवस्था के दृष्टिकोण से और रणनीतिक दृष्टिकोण से एक महत्वपूर्ण क्षेत्र माना जाता था। और केवल इसी समय नहीं, प्राचीन भारत के ही समय नहीं, बल्कि आगे आने वाले काल में, मध्यकालीन भारत वाली स्थिति में, उत्तर मध्यकाल में हम कहें तो फिर विजयनगर और बहमनी साम्राज्य के बीच में भी एक टकराहट की स्थिति इसी पार्टिकुलर रीजन में देखने को मिलती है, है ना। खैर वो तो मध्यकालीन भारत में है, लेकिन तुलना करके देखो कि यह क्षेत्र कितना अधिक अपने आप में रणनीतिक दृष्टिकोण से और आर्थिक दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण था। ईशा शुक्ला, ईशु शुक्ला, देखो इसमें यह है ना कि ancient india में कोई जीएस की यदि हम बात करें तो ancient india में मेंस राइटिंग की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि ये आपके जीएस के मेंस सिलेबस में शामिल नहीं किया गया है, है ना। इसका सरोकार केवल और केवल पीटी एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से है।
तो ये यहाँ पर थोड़ा सा ध्यान में रखना होगा। यदि आप ऑप्शनल पेपर की तैयारी कर रहे हैं तो फिर आपको लेखन की आवश्यकता है। अदरवाइज जीएस के पॉइंट ऑफ व्यू से, प्रारंभिक परीक्षा के पॉइंट ऑफ व्यू से यदि हम बात करें तो उसमें जो ancient india है या फिर मेडाइवल इंडिया है, इसमें आपको लेखन की आवश्यकता नहीं है। आधुनिक भारत यदि आपका रहेगा तो फिर वहां पर आपको लेखन की जरूरत पड़ जाएगी। तो यहां पर देखो Pallav Chalukya संघर्ष की हम बात करें तो मूल कारण मैंने आपको बता दिया, कृष्णा तुंगभद्रा दोआब पर नियंत्रण स्थापित करना। क्लियर? अच्छा, अब यहीं पर हम बात करते हैं भाई कि जो <clears throat> नहीं नहीं ये क्लास डेली नहीं होती है, ये क्लास फ्राइडे और सैटरडे को होती है, है ना। पुलकेशिन द्वितीय और नरसिंह वर्मन प्रथम, नरसिंह वर्मन प्रथम जो है ये एक Pallav शासक है, ठीक है, Pallav शासक। इन दोनों के बीच में युद्ध होता है और जो नरसिंह वर्मन प्रथम है वो इस युद्ध में जीत हासिल करता है। देखो यहां पर जीत और हार दोनों ही क्या हो रहा है, पहले नरसिंह वर्मन प्रथम पुलकेशिन द्वितीय को हराता है और हराने के बाद जीत, जब ये हरा देता है तो फिर ये वातापी कुंड की उपाधि धारण करता है। वातापी कुंड की उपाधि, क्यों वातापी कुंड की उपाधि धारण करता है? वातापी कुंड का मतलब क्या हुआ? दरअसल जो चालुक्य हैं, चालुक्यों की राजधानी आधुनिक बादामी या फिर उस समय के वातापी को माना जाता था, है ना, जो कि कर्नाटक में है। ओके, तो जाहिर सी बात है चालुक्य को हरा दिया तो कर्नाटक या बादामी का विजेता मान लिया गया, इसलिए उसने वातापी कुंड की उपाधि धारण की थी। किसने? तो नरसिंह वर्मन प्रथम, जो कि एक Pallav शासक था। क्यों लड़ाई हुई थी? तो मैंने आपको बताया कि कृष्णा तुंगभद्रा दोआब पर नियंत्रण हासिल करने के लिए, ठीक है। बाद में विक्रमादित्य द्वितीय नाम का एक चालुक्य शासक आता है और ये जो चालुक्य शासक है इसने नरसिंह वर्मन द्वितीय को हरा कर करके और कांची कुंड की उपाधि धारण करता है। कांची कुंड की उपाधि ये धारण करता है। क्लियर? कांची कुंड का मतलब ये ये हुआ कि जो पल्लव थे, पल्लवों की राजधानी कांची थी, कांचीपुरम। तो विक्रमादित्य द्वितीय जो है ये पल्लव शासक को हराएगा, और जब पल्लव शासक को हराएगा तो ये कांची द्वितीय की उपाधि ये धारण करता है, है ना। तो ये सारी स्थितियां यहां पर इस संघर्ष के तौर पर देखी जाती हैं। ओके, यहां पर अब हम आगे बात करें तो जो चालुक्य हैं, चालुक्यों के बारे में फिर से यहां पर समझिएगा कि इस वाले रीजन में ये चालुक्य हैं, है ना, और इन चालुक्यों को पश्चिमी चालुक्य कहा जाता है, है ना, पश्चिमी चालुक्य। बाद में एक दक्षिण भारत में हम लोग और आगे बढ़ेंगे, जब चोल शासनकाल वगैरह के बारे में और विस्तार से पढ़ेंगे, चोल, राष्ट्रकूट, तो फिर कल्याणी के चालुक्य के बारे में भी हम लोग पढ़ेंगे। ये पश्चिमी चालुक्य हैं। और इस वाले रीजन में वेंगी, है ना, वेंगी, वेंगी में भी एक जगह है यहाँ पर आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु के पास में ही, तो ये वेंगी के चालुक्य के तौर पर भी जाने जाते हैं, वेंगी के चालुक्य, है ना। यहाँ पर इसको भी ध्यान में रखिएगा, वेंगी के चालुक्य। एक पश्चिमी चालुक्य है और एक है पूर्वी चालुक्य, जो कि वेंगी के चालुक्य के तौर पर भी जाने जाते हैं। क्लियर? चालुक्यों की यदि हम विशेषकर बात करें तो कदम्ब वंश से ये स्वतंत्रता हासिल करते हैं, है ना, कदम्ब वंश। और इनका जो राजकीय चिन्ह है ये जंगली सुअर होता है। जंगली सुअर क्यों होता है? दरअसल ये वराह अवतार के तौर पर, वराह अवतार किसका है? तो भगवान विष्णु का, है ना। भगवान विष्णु के वराह अवतार को महत्व देते हुए ये जंगली सुअर को अपना राजकीय चिन्ह मानते हैं। और इनके शासन प्रशासन की यदि हम बात करें तो सामान्य तौर पर जो जैसे कि पहले हमने कई बार चर्चा भी की है कि जो राजा है, राजा अपने अधीन ही सारी शक्तियां रखने की कोशिश करता था और वही अंतिम निर्णायक माना जाता था, है ना। और यहां पर भी कुछ ऐसी ही स्थिति देखी जा रही है। इनफैक्ट चालुक्यों के शासनकाल में तो मंत्रिपरिषद की कोई ऐसा व्यवस्था भी नहीं देखी जा रही है, है ना। और राजा के पास में ही सारी शक्ति केंद्रित रहती है। यहां पर एक विशेष स्थिति यह देखी जाती है कि महिलाओं की भी इसमें भागीदारी हो रही है, है ना, महिलाओं की भी शासन में भागीदारी देखी जा रही है। क्लियर?
इसके अलावा कुछ महत्वपूर्ण पदों की चर्चा चालुक्यों के शासनकाल में भी मिलती है, जो मैंने जिन पदों के बारे में मैंने पहले भी कई बार बताया है, जैसे कि अमात्य, जैसे कि महासंधि विग्रही, जैसे कि समाहर्ता, है ना। ये सभी जो पद हैं हमने पहले भी कई दफा चर्चा की है। महासंधि विग्रहिक यानी युद्ध और शांति का जो अधिकारी माना जाता था, समाहर्ता जो कि टैक्स कलेक्ट करता था, कलेक्टर, है ना। जो अमात्य होता था वो एक प्रशासनिक अधिकारी के तौर पर काम करता था। इसके अलावा कुछ और हैं, जैसे कि महाजन, जैसे कि महापुरुष, जैसे कि कर्णक, है ना। जो महाजन हैं ये गांव में, ग्राम में कानून व्यवस्था से संबंधित। जो महापुरुष होते थे ये गांव में शांति व्यवस्था से संबंधित, और जो कर्णक होते थे ये लेख लेखाधिकारी के तौर पर काम करते थे, या फिर कहें अकाउंटेंट की भूमिका निभाते थे, है ना, अकाउंटेंट। ये कुछ और भी महत्वपूर्ण पद इस समय में देखे जाते हैं चालुक्य शासनकाल में। क्लियर? ठीक है, चलिए। इन्होंने कला संस्कृति के स्तर पर भी कुछ अपना योगदान निभाया है, और कला संस्कृति के स्तर पर इन्होंने कार्तिकेय को महत्व दिया है। कार्तिकेय कौन है? भगवान शिव के पुत्र, और ये युद्ध के देवता माने जाते हैं, है ना, युद्ध के देवता। जाहिर सी बात है ये युद्ध को प्रश्रय भी देते थे और शांति को भी प्रश्रय देते थे, तो इस लिहाज से ये युद्ध के देवता के तौर पर भी इनको महत्व दिया जाता है। संस्कृत भाषा का इस समय उत्थान देखने को मिलता है, है ना, संस्कृत भाषा का। मैंने आपको बताया भी कि जो ऐहोल अभिलेख है वो संस्कृत में ही लिखा गया है, है ना, ऐहोल अभिलेख, ठीक है, है ना। चलिए, इसके अलावा मंदिरों का निर्माण भी इस समय में देखा जाता है। मंदिरों का भी निर्माण किया जाता है अलग-अलग शासकों के द्वारा। जैसे कि यहाँ पर देख लीजिए, कुछ मंदिर मैंने दर्शाए भी हैं। ये है विरूपाक्ष मंदिर, है ना, विरूपाक्ष मंदिर, ठीक है। ये जो विरूपाक्ष मंदिर है ये लोक महादेवी मंदिर के तौर पर भी जाना जाता है। और ये जो लोक महादेवी मंदिर है, ये जो विक्रमादित्य द्वितीय की मैंने बात की शुरू में, तो विक्रमादित्य द्वितीय की ही पत्नी लोक महादेवी के बारे में इसमें चर्चा भी मिलता है, चर्चा भी मिलती है। ठीक है, इसलिए इसको लोक महादेवी मंदिर और विरूपाक्ष मंदिर दोनों के ही रूप में जाना जाता है। क्लियर? इसके अलावा कुछ और भी हैं, जैसे कि ये एक बहुत ही प्रसिद्ध मंदिर है, है ना, ये ऐहोल में है और ये दुर्गा मंदिर के तौर पर जाना जाता है, दुर्गा मंदिर, है ना। ये मंदिर क्या दर्शाता है? ये मंदिर ये दर्शाता है कि इसकी जो बनावट है, <clears throat> इसकी बनावट किस रूप में है? इसकी बनावट है चैत्य के रूप में। बौद्ध धर्म में जो चैत्य के बारे में आपने पढ़ाई की है, उसी तरीके से इसकी बनावट देखने को मिलती मिलती है। ठीक है, तो यहाँ पर ये जो मंदिर है ये चालुक्य के ही शासनकाल में निर्मित होता है। यहाँ आप एक चीज और ध्यान रखिएगा कि भाई अभी हम लोग मंदिरों की बात कर रहे हैं दक्षिण भारत में, ऐसा क्यों? ऐसा कहने की वजह क्या है? इसके कुछ निहितार्थ हैं, इसका कुछ मतलब है। इसका मतलब यह है दोस्तों कि दक्षिण भारत में इस समय में बौद्ध धर्म और जैन धर्म की उन्नति नहीं, बल्कि एक एक ठहराव की स्थिति देखी जा रही है। ठीक है, और इसके विपरीत ब्राह्मण धर्म या फिर कहें हिंदू धर्म से संबंधित जो भी देवी देवता हैं वो इस समय में अपनी भूमिका निभा रहे हैं, है ना। एक सेकंड, नहीं पतन नहीं है बल्कि एक ठहराव है। जिद्दी बॉय ये क्या है भाई, एक सेकंड।
ठीक है, हम्म, तो यहां पर यह ध्यान रखिएगा कि इस समय ब्राह्मण धर्म या फिर कहें ब्राह्मणों का एक प्रभुत्व देखा जा रहा है और इसके पीछे भी कई सारी वजहें हैं। इसके पीछे की एक वजह यह है कि मैंने आपको वाकाटकों के बारे में बताया, जो वाकाटक खुद ब्राह्मण है, है ना, और ये ब्राह्मण, ब्राह्मण समुदाय या ब्राह्मणों को बहुत बड़े पैमाने पर भूमि अनुदान दे रहे हैं, ठीक है। और इस समय में अलग-अलग जो राजवंश हैं, जाहिर सी बात है जब हम चालुक्य के बारे में बता रहे हैं कि भाई ब्राह्मणों ने चालुक्यों को क्षत्रिय का दर्जा दिया और देन फिर ये आगे शासन में अपनी भूमिका निभाने लगे चालुक्य, तो जाहिर सी बात है इसका एक आभार भी व्यक्त किया जा रहा होगा चालुक्यों के द्वारा। वे भी ब्राह्मणों को भूमि अनुदान दे रहे हैं, वे भी ब्राह्मण ब्राह्मणों को महत्व दे रहे हैं। और इस लिहाज से इस पार्टिकुलर समय में जहां एक तरफ ब्राह्मणों का वर्चस्व बढ़ रहा है दक्षिण भारत में, वहीं दूसरी तरफ जो बौद्ध धर्म या फिर जैन धर्म है उन वह एक स्थिरता की स्थिति में देखा जा रहा है, ठहराव की स्थिति में देखा जा रहा है। क्लियर? इसमें ऐसा नहीं है कि कोई पतन हो रहा है, ऐसा नहीं है, बल्कि एक स्टैग्नेंट पोजीशन की स्थिति यहां पर है। क्लियर? चलिए फिर हम बात करें Pallav शासक के बारे में। Pallav शासकों के समय में जो जो महत्वपूर्ण शासक हुए वे कौन-कौन हुए, मैंने आपको बताया कि जो सिंह विष्णु है, सिंह विष्णु Pallav शासक के, Pallav के संस्थापक माने जाते हैं, है ना। और महेंद्र वर्मन प्रथम, नरसिंह वर्मन प्रथम, नरसिंह वर्मन द्वितीय और नंदी वर्मन द्वितीय, ये सभी जो हैं क्या है, ये सभी Pallav शासक के तौर पर जाने जाते हैं, है ना। ठीक है, यहां पर जो मैंने एक राजा का नाम बताया है महेंद्र वर्मन प्रथम, इन्होंने ही मत विलास प्रहसन, जैसे मैंने आपको शुरू में बताया था कि संस्कृत में ये रचना है, मत विलास प्रहसन की रचना की थी, है ना, रचना की थी। क्लियर? और इन्होंने, इनके बारे में यह भी कहा जाता है कि भाई इन्होंने जैन धर्म त्याग कर करके, जैन धर्म को त्याग कर शैव धर्म अपनाया था, शैव धर्म अपनाया। किसके कहने पर? तो अप्पार नाम के एक नयनार संत के कहने पर, है ना। ये सारी बातें यहां पर थोड़ा सा ध्यान में रखने की आवश्यकता है। क्लियर? पल्लवकालीन शासन के बारे में यदि हम जानकारी प्राप्त करें तो जैसे मैंने आपको बताया कि भाई चालुक्यकालीन जो शासन है, चालुक्यकालीन शासन में मंत्रिमंडल या मंत्रिपरिषद की ऐसा कोई स्थिति देखी नहीं जाती है। लेकिन जो पल्लवकालीन शासन है, इस समय मंत्रिमंडल या मंत्रिपरिषद की स्थिति देखी जाती है। क्लियर है ना। भूमि का स्वामी यहां पर भी राजा है, है ना, भूमि का वो स्वामी माना जाता है। और ध्यान रखिएगा कि इस समय में ब्रह्मदेय और देवदान ग्राम का उल्लेख भी हमें देखने को मिलता है। जो मैंने आपको अभी बताया कि भाई जो ब्राह्मणों को भूमि दान में दी जाती थी उसी को ब्रह्मदेय कहा दिया जाता था, है ना। इसको आप नोट कर लो कि ब्राह्मणों को दान में दी गई भूमि ब्रह्मदेय कहलाती थी और मंदिरों को दान में दी जाने वाली भूमि देवदान ग्राम कहलाती थी। देवदान, है ना, भूमि या गांव जो भी है उनको मंदिरों को यदि दान में दिया जाता था तो उन्हें देवदान कहा जा, कहा जाता था। और ध्यान रखिएगा कि इस समय मंदिरों की जो स्थिति है ये केवल ये ऐसा नहीं है कि केवल पूजा पाठ करने तक ही या फिर भगवान की आराधना करने तक ही इन मंदिरों का महत्व था, बल्कि अब धीरे-धीरे इन मंदिरों की भूमिका दक्षिण भारत में जो राजवंश स्थापित होते हैं वहां पर अर्थव्यवस्था के संचालन में भी होने लगती है। कुछ सीमा तक तो इनकी भूमिका शासन प्रशासन के स्तर पर भी होने लगती है, है ना। जाहिर सी बात है कि मंदिरों को भी दान दिया जाता है, भूमि दान दिया जाता है। मंदिरों के रख रखाव के लिए जो गांव के लोग हैं, इन गांव के लोगों को बुलाया जाता है कि आप यहां पर आकर करके और मंदिरों के रखरखाव में अपना योगदान दीजिए। एक तरीके से जो ये मंदिर हैं ये रोजगार देने का काम कर रहे हैं। और मंदिरों के बारे में ये भी चर्चा मिलती है कि ये बैंक के तौर पर भी भूमिका निभा रहे हैं, है ना। तो ये सारी बातें आपको थोड़ा समझने की आवश्यकता है कि हर चीज का यहां पर एक दूसरे से कैसे लिंक स्थापित हो रहा है। क्लियर? चलिए, तो ब्रह्मदेय और देवदान ग्राम की उल्लेख का उल्लेख मिलता है। सैन्य व्यवस्था की यदि हम बात करें तो यदि सैन्य व्यवस्था को देखें तो इसमें पैदल सैनिक भी हैं, घुड़सवार भी हैं, है ना, रथ भी है और साथ ही नौसेना की स्थिति भी देखी जा रही है। लेकिन ध्यान रखिएगा कि पल्लव काल में जो नौसेना है, है ना, पल्लव काल में जो एक जो नौसेना है वह नौसेना उतनी मजबूत नहीं है जितनी कि आगे आने वाले समय में चोल काल में हमें देखने को मिलती है। चोल काल में तो जो नौसेना है वो कहीं अधिक सुदृढ़ वो हो जाती है, है ना, कहीं अधिक वह सुदृढ़ हो जाती है। ठीक है, निशा जायसवाल सर एक बार और, और बता दीजिए, क्या बताना बताओ, क्या पूछ रही हो निशा जायसवाल? ठीक है, पूछ लो। चलिए, अर्थव्यवस्था की यदि हम बात करें तो अर्थव्यवस्था के स्तर पर जो भू राजस्व है यह लगभग एक बटा छह से एक बटा दस यहां पर लिया जा रहा है राजा के द्वारा या फिर कहें शासन के द्वारा। जो ब्रह्मदेय गांव है या फिर ब्रह्मदेय भूमि है उस पर कोई कर नहीं दिया जाता है, वो टैक्स फ्री है। अब समझ रहे हो ना कि ब्राह्मण कितने अधिक संपन्न होते चले जा रहे हैं। ब्राह्मणों को टैक्स भी नहीं दे रहा पड़ रहा है, ब्राह्मणों से ब्राह्मणों को और उसके एवज में भूमि मिल रही है। वे अपने भूमि पर अन्य लोगों को बुला कर कर करके और उनकी सेवा ले रहे हैं, भूमि पर कृषि कार्य करवा रहे हैं। तो इसका एक अप्रत्यक्ष रूप क्या है? इसका एक अप्रत्यक्ष रूप यह है कि कृषि अर्थव्यवस्था का विकास हो रहा है, है ना, कृषि अर्थव्यवस्था का विकास हो रहा है। कैसे विकास हो रहा है भाई? ब्राह्मणों को बहुत भारी मात्रा में जमीन दी दे दी गई, है ना। मान लो कि तुम ब्राह्मण हो उस समय के, है ना, अभी का नहीं मैं कह रहा हूं, उस समय तुम यदि ब्राह्मण हो तो तुम्हें राजा जी ने जबरदस्त तरीके से जमीन दे दिया, ठीक है, कि हम आपको जमीन दे दे रहे हैं और हम आपसे कोई टैक्स भी नहीं लेंगे। भाई ब्राह्मण सामान्य तौर पर तो पूजा पाठ करवाते थे, अब ये इन ब्राह्मणों के पास में बहुत बड़ी मात्रा में जमीन आ गई तो ये क्या करेंगे, उस पर खेती करवाना चाहेंगे, है ना। और बसावट की भी स्थिति देखी जा रही थी। वैसे ही करके करके कृषि अर्थव्यवस्था को भी यहाँ पर एक महत्व दिया जाने लगता है, ठीक है। यहीं पर एक एरी पत्ती, एरी पत्ती का भी उल्लेख मिलता है, जो कि सिंचाई या फिर कहें तालाब भूमि के तौर पर जाना जाता है। तालाब भूमि, है ना। तालाब भूमि का मतलब यह होता है कि ऐसी भूमि जो कि तालाब के तौर पर उसका इस्तेमाल हो, तालाब वहां पर बने और वहां पर जो पानी का संचय हो, पानी जब वहां पर स्टोर स्टोरेज हो तो फिर उसका इस्तेमाल तब किया जाए जब बारिश न होती हो, यानी कि इसका इस्तेमाल सिंचाई के लिए किया जा सके। ऐसी भूमि को एरी पत्ती की संज्ञा दी जाती थी या फिर इसे तालाब भूमि भी कहा जाता था। क्या है? हाँ लाइव है, लाइव है। क्या है सर, भूमि दान देते हैं तो खा कहते हैं क्या? भूमि दान नहीं तो मैंने आपको बताया तो क्या कहते हैं ना, क्या कहते हैं ये पूछ रही है। तो ब्रह्मदेय और ब्रह्मदेय मैंने आपको बताया ना, ब्रह्मदेय कहा जाता है और इसके अलावा देवदान कहा जाता है यदि मंदिरों को दान दिया जाता है तो। ये तो मैंने बताया ही, ध्यान नहीं दिया, क्लियर। चलिए, व्यापार और वाणिज्य के स्तर पर भी यहाँ पर स्थितियां कुछ देखी जाती हैं। व्यापार और वाणिज्य के स्तर पर व्यापारियों के संघ के बारे में जानकारी मिलती है, व्यापारियों का व्यापारी संघ है ना। और ये जो व्यापारी संघ हैं ये मणिग्रामम, नानदेसी, सुदेसी इस रूप में जाने जाते हैं, है ना। मणिग्रामम, मणिग्रामम और नानदेसी पर भाई आईएएस प्री में सवाल पूछा गया है, ध्यान रखिएगा। मणिग्रामम और नानदेसी ये सभी व्यापारी संघ के तौर पर हैं, ठीक है। और इस समय सुदेशी भी एक है, और इस समय समुद्री व्यापार को महत्व मिलता है, समुद्री व्यापार को महत्व दिया जाता है, क्लियर। साथ ही ध्यान रखिएगा कि पहले विनिमय समुद्र, यहां पर तो मैं ये भी बता ही दूं कि समुद्री व्यापार में मसाले, सूती कपड़े, है ना, औषधि, इन सबको, इन सब का निर्यात किया जाता है। जाहिर सी बात है हम दक्षिण भारत की बात कर रहे हैं, है ना, इनका निर्यात किया किया जाता है, ओके। इसके अलावा पहले वस्तु विनिमय प्रणाली की स्थिति देखी जाती है। वस्तु विनिमय मैं मतलब कि हम कोई वस्तु दिए, उसके बदले में मुझे कोई वस्तु मिली, ठीक है, ये क्या हुआ? तो वस्तु विनिमय प्रणाली। जो सिंधु घाटी सभ्यता है, मैंने उस समय भी बताया था कि सिंधु घाटी सभ्यता में भी वस्तु विनिमय प्रणाली या फिर बार्टर सिस्टम उसे अंग्रेजी में कहते हैं, इसकी चर्चा देखने, इसकी चर्चा मिलती है, है ना। इनफैक्ट गांव वगैरह में कुछ समय पहले तक, अब अभी का तो मुझे नहीं पता है, कुछ समय पहले तक वस्तु विनिमय प्रणाली का इस्तेमाल किया जा, किया जाता था, जिसमें लोग धान देते थे और उसके अगेंस्ट में कोई वस्तु उनको मिलती थी। ऐसी स्थिति मैंने देखी है, खुद देखी है। तो बहरहाल पहले वस्तु विनिमय प्रणाली का इस्तेमाल होता था और उसके बाद सोने और चांदी के सिक्के का, सोने और चांदी के सिक्के का इस्तेमाल किया जाने लगा व्यापार वाणिज्य में, है ना। ये चीजें यहां पर हमें समझने की आवश्यकता है। क्लियर? अच्छा, अब हम बात करते हैं अच्छा ये ध्यान रखना कि जो दक्षिण पूर्वी एशियाई देश हैं उनसे भी इस माध्यम से व्यापार होने लगता है, है ना। चलिए, इसी समय में अलवार और नयनार संत सातवीं आठवीं शताब्दी में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं, है ना। ये जो अलवार हैं ये वैष्णव हैं और ये जो नयनार हैं ये शैव हैं, ठीक है, वैष्णव और शैव। बारह अलवार और तिरसठ नयनार के बारे में हमें जानकारी मिलती है। इस पर सवाल पूछा गया है, है ना, कितने अलवार और कितने नयनार थे। ये शायद अभी यूपीपीसीएस का एग्जाम हुआ था तो शायद इसी में सवाल पूछा गया था, ठीक है। मैंने बताया भी आपको कि जो अप्पार है, तिरुत्तक संबंदर है, सुंदरर है, ये सभी नयनार संत थे, है ना। उसी तरीके से जो अंडाल हैं, है ना, अंडाल एक वैष्णव संत है या फिर कहें अलवार संत है, है ना। नामालवार, नामालवार एक अलवार संत है, ठीक है। तो ये सभी जो यहाँ पर महत्वपूर्ण स्थितियां हैं Pallav के संदर्भ में, ये आपको ध्यान में रखने की आवश्यकता है। फिर थोड़ा सा हम और आगे बढ़ें और इस समय की कला स्थापत्य को थोड़ा देख लें तो फिर द्रविड़ शैली का इसमें आधार देखने को मिलता है और इसमें महेंद्रवर्मन शैली, मामल्ल शैली और राजसिंह शैली, तीन महत्वपूर्ण शैलियों की चर्चा हमें मिलती है। क्लियर? जो महेंद्रवर्मन शैली है इसमें पाषाण को काट कर करके मंदिर निर्माण का वर्णन मिलता है। पाषाण को काट कर करके मतलब चट्टानों को काट कर करके और मंदिर बनाए जाते थे, है ना। महाबलीपुरम का मंदिर बहुत फेमस मंदिर है, है ना, महाबलीपुरम।
का जो मंदिर है वो बहुत ही फेमस मंदिर है, जो कि महेंद्र वर्मन शैली में बनाया। महेंद्र वर्मन शैली मतलब उस समय इसका शासन था। क्लियर। इसके बाद मामल्ल शैली रथ मंदिर जो है ये अपने आप में बहुत ही प्रसिद्ध माना जाता है। रथ मंदिर जिसको सप्त पैगोडा भी कहा जाता है, है ना, सप्त पैगोडा। इसके अलावा इस समय में जो ये रथ मंदिर है इसमें धर्मराज युधिष्ठिर रथ मंदिर बहुत फेमस माना जाता है, है ना, धर्मराज युधिष्ठिर रथ। रथ को सबसे अधिक महत्व दिया जाता है। इसके अलावा जो द्रौपदी रथ मंदिर है, द्रौपदी रथ मंदिर में किसी प्रकार का कोई अलंकरण नहीं मिलता है। रथ मंदिर में कोई विशेष अलंकरण नहीं, कोई विशेष अलंकरण नहीं। ठीक है, हाँ बिल्कुल बिल्कुल पूछ लिया जाता है, बिल्कुल इन सबसे सवाल आ ही जाते हैं। राजसिंह शैली जो है ये तटीय मंदिर यानी कि महाबलीपुरम में जो शोर मंदिर है, है ना, शोर टेम्पल, और कांची का जो कैलाशनाथ मंदिर है कांची, वह बहुत ही फेमस है। क्लियर, कांची का कैलाशनाथ मंदिर। ये सभी जो आ, मंदिर हैं, ये सभी मंदिर पल्लव काल में हमें देखने को मिलते हैं। ठीक है, इसी के अलावा एक और मंदिर है वैकुंठ पेरुमाल मंदिर, वैकुंठ पेरुमल मंदिर। क्लियर, ये सभी जानकारियां यहां पर आपके लिए महत्वपूर्ण हो जाती हैं। ठीक है, तो आज की चर्चा में मैंने आपको पल्लव और चालुक्य इन दोनों के बारे में एक ब्रीफ में जानकारी देने की कोशिश की है कि किस तरीके से इस समय में दक्षिण भारत में अलग-अलग क्षेत्रों में अलग-अलग राजवंश अपना एक प्रभाव दर्शाने की कोशिश करते हैं, किस तरीके से पल्लव और चालुक्य के बीच में एक संघर्ष की स्थिति देखी जाती है और कैसे इन दोनों समय में अलग-अलग सामाजिक या फिर राजनैतिक घटनाक्रम या फिर आर्थिक घटनाक्रम हमें देखने को मिलता है। इसके अलावा इस समय जो साहित्य के स्तर पर कुछ रचनाएं रची गई उनके बारे में हमने जानकारी ली, कुछ जो आ, मंदिर के स्तर पर, स्थापत्य के स्तर पर जो परिवर्तन देखने को मिलता है, इसमें हम लोगों ने जानकारी हासिल की कि किसके समय में क्या कुछ विशेष ऐसा बना था, है ना। इसको एक बार अपने स्तर पर थोड़ा पढ़िएगा, रिवाइज कीजिएगा, क्योंकि ये थोड़ा सा आपको आ, हो सकता है कि आपको समय लगे इसको समझने में। कई सारी बातें इसमें ऐसी हैं जो कि हमको बारंबार पढ़नी होंगी, रिवाइज करनी होंगी कि कौन सा शासक किसके शासनकाल में था, वो Pallav था या चालुक्य था, किसके किसके शासनकाल में कौन सा मंदिर बना। इस तरीके से कई बार सवाल पूछ लिया जाता है। इनफैक्ट कभी ऐसा भी पूछा जाता है कि कौन से राजवंश का संस्थापक कौन था, सीधा सीधा सवाल पूछ लिया जाता है, है ना। तो दक्षिण भारत में जब इन राजवंशों के बारे में हम लोग पढ़ाई करें करते हैं तो इन्हीं चीज़ों पर बहुत बारीकी से ध्यान देने की आवश्यकता हो जाती है। क्लियर? आज की कक्षा अब हम लोग यहीं पर समाप्त करते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, जो अन्य महत्वपूर्ण पक्ष हैं प्राचीन भारत के इतिहास से जुड़े हुए NCERT के हिसाब से, और उससे संबंधित जो अन्य महत्वपूर्ण जानकारियां हैं उस पर भी बातचीत करेंगे। देखो, NCERT बेसिक हम लोग लेकर के चल रहे हैं यहाँ पर, लेकिन NCERT में जो बातें कही गई हैं उसके अलावा भी कुछ अन्य जानकारियां मैं इसमें ऐड ऑन कर देता हूँ, है ना। लेकिन बहुत अधिक हम लोग इसमें विस्तार भी नहीं कर रहे हैं, ये भी ध्यान रखिएगा। चलिए, आज की कक्षा अब हम लोग आज की कक्षा अब हम लोग यहीं पर समाप्त करते हैं। मिलते हैं फिर नेक्स्ट सेशन में, तब तक अपना ख्याल रखिए, अच्छे से पढ़ते रहिए। यदि आपने मेरा टेलीग्राम चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मेरा टेलीग्राम चैनल आपको पता होना चाहिए, Dilip dot Kumar at the rate zero one, ये मेरा टेलीग्राम चैनल है। और यह जो लेक्चर हम लोगों ने भी देखा, इसका पीपीटी का जो पीडीएफ है मैं वहाँ पर शेयर कर दूंगा। अपना ख्याल रखिए, ऑल द बेस्ट।